मैं वीना तामरा हूँ मुझे धाई मेना हो गया यहां और यहां अक्सर ने पूरी फिजिकली सब बताती है हर तरह से होता है लेकिन मैं एक अलग बताना चाहरे हूँ सबसे पहले तो अपनी बिमारी बताती हूँ मेरे डाइबिटीज है मेरे हाइपरटेंशन है मेरे इस्टं मेरे फिजिकली मुझे कितना हूआ है मैंने शुगर की गोली मेरी काम हो गई है हाइपरटेंशन की गोली मेरी काम हो गई है अब मेरा एक सबसे बड़ा मोटो है तीन महींने हो जाएंगे तो मैं 2D करवाँँ अपने हार्प की और मुझे उसमें भी विश्वास है कि मेरी 35 जो पुम्पिंग वो भी मेरी बढ़ेगी, यह सब तो हो गई फिजिकल, और मेरिको नींद की बिमारी थी, नींद बहुत अच्छी आने लग गई है, यह तो हो गई फिजिकली बिमारी, वो जो सब बोलेंगे, मुझे यहां जो सबसे अच्छा लगाना, अपना जो मैं वो इतना अच्छा है कि आप आदा तो अपनी बिमारी को भूली जाते हैं और यहां भजन और गेम्स करवाना और अंताक्ष्री और जो इस तरह का माहूल है वो आपको कहीं नहीं मिलेगा आप फिजिकली जाएंगे पैसे दे के आएंगे आप एन एक्सराइस करवा के और मैं बतानी रही हूँ विजिकली तो हो रहा है इस में सब कुछ हो रहा है लेकिन जो यह चीज है ना अपना जो यह वली चीज ना जो आज की लाइफ में हर इनसान में इतना स्ट्रेस है यहां दो घंडे आके हम पूर बाहर की दुनिया को भूल जाते हैं इस सीडी से न लोगों की help करने के लिए जो मेरे मेरे वगरे जो भी मेरे नहीं आ सकते हैं, जो आसपड़ों के इतने ज्यादा यासे हैं, उनको मैं सोचते हूं कि पांच साथ दिन में अपनी मशीन पर उनको करके फिर उनको यहां बेजू, तो मेरा तो यही है कि मैं मशीन भी ले लूँग काफी लोग बहुत बीपी, शुगर, स्लिप डिक्स की प्रॉबलम, जिनने डॉक्टर ऑपरेशन तक कह देते हैं, वो यहां के बहुत अच्छे हो रहे हैं, ठीक हो रहे हैं, और बिना ऑपरेशन के ठीक हो रहे हैं, सबसे बड़ी बात है, गुटने के जो ऑपरेशन है, व जिसको प्रॉबलम वो मशीन पर्चेस करें, वरना आप लोगों का यहां निशुल्क चलता है, बाकि सब के लिए निशुल्क ठरपी है, कोई चार्ज नहीं है, यहां का, जिससा आप से आपने शुगर की बात की, जिससा आप से भारत में आज शुगर बहुत जादा है, तो आप लोगों का अवेडनेंस प्रोग्राम भी चलाते हैं, लोगों तक पहुंचने का लिए, जिससे की जो भी शुगर के पेशेंट्स है, वो यहां तक पहुंचे हैं, और शुगर उनकी सही हो, क्या हो रहता है, बहुत सारे लोग आते हैं, शुगर वाले हैं, तो ह हमारे यहां एक टेस्टमनी होती है, टेस्टमनी के जरिए, एक दूसरे को माउथ पबलिस सिटी के जरिए, यहां लोगों को पता चलता है, एड नहीं है, सेंटर का किसी भी तरीके का, माउथ पबलिस सिटी है, अच्छा लगता है, हमने इसमें सेंटर के दो हिस्से बना र तो आप साथ में एक तरफ मशिनों का यूज़ करने का तरीका भी बताते है तो दोनों चीज़ों को हम लेते है और जो लोग ठीक हो रहे है वो दूसरे लोगों को अपनी टेस्टमनी भी बताते है तो आइब स्टाइल के जंदा को आप क्या बताना चाहेंगे कि जिसे आपसे आज कर लाइफ टाइल बदल रही है किसे के पास टाइम नहीं सुभई योगा करने का या फिर टाइम नहीं तो कैसे उसको चेंज करें अपनी लाइफ स्टाइल देखिए वैसे तो सबसे अच्छा तरीका है कि हम exercise करें हमारी जो daily routine की life है अगर हम 24 गंटे हम एक दिन में निकाल रहे हैं तो करीब करीब एक घंटा अपने शरीर को देना चाहिए exercise के तोर पे meditation के तोर पे या yoga वगेरा के तोर पे किसी ना किसी माध्यम से हमें समय देना पड बोड़ी को ताकि हम 23 गंटे बड़े अच्छे तरीके से उस बोड़ी को यूज कर पाए बट जाने अन जाने में या तो knowledge की कमी या आलस या लोगों को सब चीजे नहीं है knowledge में जिस कारण से वह बिमार हो रहे हैं तो हम कोशिश कर रहे हैं पहल तो है कितने लोगों तक पह होच पाते हैं हमारा प्रयास है और चुकि लोगों को motivate कर रहे है एक परिवार का एक शक्ति भी हमसे जुड़ जाए और थोड़ा सा health के प्रति जागरु को जाए तो वह अपने परिवार को और सेहतमत बना सकता है बच्चों को motivate कर सकता है कि exercise का क्या role है हमारी life में हम natural तरी circulation हमारे शरीर में अच्छा होना चाहिए नेचुरल तलीके से मारा ब्लड पतला रहना चाहिए गाड़ा बिल्कुल नहीं होना चाहिए यह हमारा का जी मेरा नाम योगेश मिश्राय है और मैं सिक्सम कंपनी में एज डिरेक्टर यहां काम कर रहा हूं हमारा यह जो सेंटर है इस सेंटर के अंदर हमने जो प्रोडेक्ट लगाए है इसका परपज है हम लोगों की जो क्रोनिक डिजीज है जो लोग यह सोचते के दवाई से ही ठीक हो सकते है उन लोगों के लिए हमने प्रोडेक्ट लगाए गए है इसका मशीन का जो काम है हमारे प्रोडेक्ट का जो क जो डिजीज है उसमें रिलीफ होगा ये सिर्फ बोलने के साथ साथ प्रैक्टिकल करके बनाने दिखाने के लिए हमने ये डेमो सेंटर लगाया है बहुत सारी क्रोनिक डीजीज मतलब जो लाइफ स्ट्याईल डीजीज है जैसे ड्या विलट पयशर वह गया बॉडी पेइन है मस्कूलर पेन इस टाइप की डीजीज है तीन तरह की डीजीज होती है एक्शिडेंटल वाइरल और क्रोन जो बाकी बची हुए सब क्रोनिक में आ गई लाइफ स्टाइल बिगड़ जाने की वज़े से ज्यादा दिखते आती है उन सब के लिए हमने डेमो सेंटर बनाया है कि आप हमने तो बताया बट आप स्वेम अगर इस्तमाल करेंगे तो आप इसको रिलीफ को ज्यादा मह कि जो डिजीज है वो सब लगबग क्रोनिक डिजीज ही होती है उसमें मैंने आपको एक्जमपल दिये वो डिजीज सारी आती है अब जब इस मशीन पर हम लेटते हैं इस मशीन के अंदर एक स्टोन लगा हुआ है जिसे इस थेरेपी का नाम है थर्मल एक्यू प्रेशर थे है क्योंकि इस पाइन जो है स्पाइनल कोड हमारी बॉड़ी की रूट है जड़ है जड़ पर थेरेपी देंगे तो उसका इफेक्ट पूरी बॉड़ी में बिलकुल आप है अब हमारे यह तो हमने बताया बकि जो लोग हमारे आप डेफिनेटली है तो जैसे बीपी की जैस करने से डेफिनेटली हमारे कस्टुमर्स का जो फीड बैक है जीननोंने 10–20 साल से भी जो द्वाईया ले रहे हैं उनका फीडबैक यह राह измен-C कोई भी दवाई हम डॉक्टर की सलासे ले और डॉक्टर की सलासे जब रिपोर्ट नॉर्मल आए तो ही हम छोड़े ऐसा हम अपने कस्टुमर को रिकमेंड करते हैं मेरा नाम राम सरूप सर्माय में पुलिस डिपार्टमेंट से डिटायर हूँ मेरी एस 67 है मैं वैसे नाइस कोच रहे चुक हूँ 15 साल तक जिंबे ट्रेनिक दे चुक हूँ मेरे पैरों में वेरिकोज वेंस है वेरिकोज वेंस के वल ऑपरेशन से ठीक होती है एक पैर का उप कोच वेंस पर बहुत ज्यादा फाइदा हुआ है जो कि इसका केवल ओप्रेशन ही इलाज है लेकिन यहां पर बिना ओप्रेशन के सबसे ज्यादा बढ़ी है ठीक हो रहा है मेरे मैडम में लेका है था उनके अस्तमा था वह भी साथ में आ रही है 15-20 साल से अस्तमा था अब वह यहां जब से आरी है इनलर्ब लेना बंद कर दिया है एसी डीटी बंदती थी वह ठीक हो गई है और लोर बेक पे उनके पेंता वह भी सब ठीक हो गया यह यहां के आने लगाता राने से यह सबसे ज्यादा फाइदा हुआ है यह सबसे बढ़िया बात है ने मेरे लिए दिन गहां आन कि अ मैं पंदा साल से लिय हूं और मेरी कई तरही हो गयाँ आ त Allies परशाय ने साइटी का दढ़he और यह प्रोटेश्ट की बीमारी अप्रोटेस्टिट्ल सब्सक्तों प्रोटेश्ट जो जो ठीक हो गे और मैं रुदा हुआ और मिमारी ही ठीक है और बर उस कर दो कर दो कर दो कि एप दिए दो बाले कर दो दो कर दो